आसमां छू लेना कामयाबी नहीं, आसमां छू लेना कामयाबी नहीं, असल कामयाबी तो वो है कि आसमां भी छू लो और पाँव भी ज़मीन पर हो। नमस्कार दर्शकों, मैं खुशबू गैरोला अपनी सहयोगी डिंपल सानन के साथ आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारी आज की साहित्य चर्चा में। दोस्तों, इस कार्यक्रम के ज़रिए हम आपको मिलवाते हैं वरिष्ठ साहित्यकारों से और इस कार्यक्रम में चर्चा होती है उनकी साहित्य यात्रा पर। और दोस्तों, आज भी जो शख्सियत, जो वरिष्ठ साहित्यकार हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है, उनकी पहचान शब्दों की मोहताज नहीं।
जो ठोकर खाते हैं प्रवाह पा जाते हैं, जो ठोकर खाते हैं प्रवाह पा जाते हैं, बिना गीत लिखे बिना गीत गाए वो चाल की लय ताल और छंद से परिचित हो जाते हैं। दर्शकों, यह पंक्तियाँ हैं हिंदी के एक ऐसे वरिष्ठ साहित्यकार की जिनकी रचनाओं का कोई सानी नहीं है, जो भाव और भाषा को बड़ी ही संजीदगी से पन्नों पर पिरोते हैं और वे अनुभव के आकाश में चाँद ढूंढ लेते हैं, ईश्वर की अध्यक्षता में घबराए हुए शब्दों का जिक्र करते हैं और बताते हैं कि भय भी शक्ति देता है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ हिंदी के वरिष्ठ साहित्यकार लीलाधर जगूड़ी जी की। जगूड़ी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम साहित्य चर्चा में।
बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में। वैसे तो हम पूरी ये चर्चा आपकी साहित्य पर करने वाले हैं, साहित्य पर चर्चा करने वाले हैं, आपकी साहित्य यात्रा के बारे में चर्चा करेंगे, पर सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि आपने अपने साहित्य की जो ये यात्रा रही, इसमें कविता से शुरुआत की, तो आपने कविता को ही चु-, क्यों चुना?
हाँ, ये मजबूरी तो नहीं थी, पर इसके लिए मैं ये समझता हूँ कि एक हर व्यक्ति का अपना टेम्परामेंट होता है, अपना एक अपनी बनावट होती है, अपनी सोच होती है। मैं जहाँ गाँव में, पहाड़ के गाँव में पैदा हुआ हूँ, वहाँ की महिलाएँ लोकगीत बहुत अच्छा गाती थीं। मैंने सभी जगह की महिलाएँ गाती हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ मेरे ही गाँव की गाती थीं, लेकिन उनके लोकगीतों से मैं बहुत प्रभावित रहा। और पहले मैंने गढ़वाली में लिखना शुरू किया। गढ़वाली में मेरे गीत लोगों ने अपने नाम से छपवा लिए हैं, अपने नाम से प्रसारित किए हैं, प्रचारित किए हैं। लेकिन मैंने उन पर क्लेम इसलिए नहीं किया कि उनकी मैं कोई पुस्तक भी नहीं निकाल सका था।
और वो बहुत प्रचलित भी हुई। अब वो बहुत कम सुनी जाती हैं, लेकिन हमारे, मैं रहने वाला हूँ प्रतापनगर ब्लॉक का। सेम मुखेम का नाम आपने सुना होगा, बहुत एक पहाड़ पर मंदिर है, बहुत धार्मिक स्थल है, उसको पांचवा तीर्थ भी यहाँ का कहा जाता है। उसके पास गांव है। तो एक जो पहली कविता मैंने लिखी वो सेम मुखेम के बारे में लिखी। सेम में श्री कृष्ण कैसे पहुँचे और कैसे उनका वहाँ पर मंदिर बना। और वो श्री कृष्ण द्वारिका वाले नहीं हैं, वो गढ़वाल वाले श्री कृष्ण हैं। गढ़वाल वाले इस मायने में कह रहा हूँ कि उसमें जो कृष्ण का वर्णन है वो उस तरीके से है जिस तरीके से मेरी दादी ने मुझे सुनाया था कि वो सफ़ेद घोड़ी पर चलते हैं कृष्ण। अब कोई ज़रूरी नहीं कि वो सफ़ेद घोड़ी का प्रसंग आप पुराण में ढूंढें, तो हो सकता है कि पुराण में ना हो कथा, लेकिन लोक जीवन में कथाएं कैसे फिर से जन्म ले लेती हैं, कैसे वो जीवन का हिस्सा बन जाती हैं, इस तरीके से उस भूगोल को जो प्रतापनगर ब्लॉक का, रमोली पट्टी का, टिहरी गढ़वाल का, और बल्कि पौड़ी गढ़वाल के लोगों का तो कुल देवता है सेम मुखेम का, जो नागराजा कहते हैं उसको श्री कृष्ण, उसको किस तरीके से आप स्थानीय बना लेते हैं। वो फिर भारत के पुराणों का कथा में वर्णित कृष्ण नहीं रह जाता है, बल्कि वो किसी जैसे इलाके विशेष का कोई एक व्यक्ति हो और वो वहाँ रहता है।
जिसके बारे में पीढ़ियों दर पीढ़ियों वो बात, वो कहानियाँ आगे बढ़ती है।
हाँ, हम उसको रच रचते रहते हैं। और उसकी पहली पंक्ति ये थी कि इन्हीं जगह भगवान तुम लेंदा अवतार, हे
आहा,
जी।
ईश्वर तुम ऐसी जगह अवतार लेते हो जहाँ बाघ जो है पहरा देता है और रीछ चौकीदारी करता है। ये अगली पंक्ति है उसकी।
क्या बात है।
तो माने मैं कोई एक भक्त के तरह उसका वर्णन नहीं कर रहा हूँ, मैं इस तरह से वर्णन कर रहा हूँ उसका उस समय कि जैसे मैं बाघ और रीछ से बच गया हूँ। उस जंगल में जाने से अगर कोई वापस आया है यात्री, तो मैं यात्री आया और मुझे कोई किस तरह का नुकसान नहीं हुआ। तो इसका मतलब यह है कि ये सब जितने पशु हैं ये सब ईश्वर के दिए हुए और प्रकृति के दिए हुए चौकीदार हैं,
पहरेदार
चौकीदार है।
ये
जी।
हैं, बिल्कुल।
हमारे सहभागी हैं, हमारे साथ रहते हैं। और तब मैं सेवेंथ क्लास में था जब मैंने ये लिखा था,
इतने पहले क्लास
इतने पहले।
इतने पहले।
सेवेंथ।
तो कहने का मतलब मेरा ये है कि जो साहित्य की शुरुआत मेरी हुई है वो तो मातृभाषा से ही हुई है, गढ़वाली से हुई है। अब सवाल उठता है कि मातृभाषा और राष्ट्रभाषा और राजभाषा और दुनिया की ऐसी भाषाएं जो दुनिया पर राज करती हैं, इन सबसे कैसे ताल्लुक़ हुआ?
बिल्कुल।
जी।
इससे मेरा जुड़ाव जाहिर है कि आगे एक पढ़ने लिखने से और स्कूल जाने से हुआ। लेकिन एक चीज़ बताऊं मैं आपको, कि जब मैं ग्यारह वर्ष का था तो मैं घर से भाग गया और ग्यारह वर्ष की अवस्था में आ, हमारे उस इलाके में, मेरे उस गांव में तो ख़ास करके आज भी मोटर नहीं जाती है।
मात्र ग्यारह।
आज अगर आप जाएं तो एक दिन ना सवाल ही नहीं उठता, एक दिन आपको आज भी पैदल चलना पड़ेगा वहाँ जाने के लिए।
तो ये तो उस समय तो फिर क्या ही जाती होगी जब आज ही नहीं जाती है, सवाल ही नहीं उठता।
वहाँ पहुँचने के लिए।
हाँ जी हाँ, एक दिन तो चलना ही पड़ेगा, नहीं तो आधा दिन तो अब लगेगा ही लगेगा। अगर एक किसी पहाड़ पर सुना गई है वहाँ मोटर, तो आधा दिन तो फिर भी लगेगा वहाँ जाने में। और उस वक्त पहाड़ पे कहीं मोटर नहीं आती थी और ऋषिकेश मुझे आना था और उस वक्त एक पैसा चलता था तांबे का। तांबे का पैसा बाद में भी चला, लेकिन वो छोटा था, वो पूरा एक रुपए के बराबर होता था और उसके बीच में एक छेद होता था, आपने देखा भी नहीं होगा शायद। वो पैसा भी नहीं था मेरे पास जब मैं घर से भागा हूँ। असल में ये देखो, पाँच वर्ष की अवस्था में मेरी माँ का निधन हो गया। मैं माँ माँ को सिर्फ आ, वही शक्ल मेरे दिमाग में आती है जो मैंने उनकी मरने के बाद चेचक से मरी हूँ। चेचक जो महामारी थी, आज भी पेंडेमिक है, विश्वमारी। पेंडेमिक शब्द का मतलब होता है विश्वमारी, है ना, महामारी नहीं बल्कि विश्वमारी, कि जो विश्व में एक साथ फैले बीमारी, और बीमारी में मारी कैसे आए ये प्रसंग दूसरा है, इसको नहीं छेड़ते हैं यहाँ।
विश्व विश्व हमारी है।
पर कहने का मतलब यह है कि माँ के निधन के बाद पाँच वर्ष के उम्र में माँ का निधन हो गया।
उसके बाद 11 वर्ष आप आपने घर छोड़ दिया था।
ग्यारह वर्ष की उम्र में मैं भाग गया। उसके बाद मैं किसी तरह टेहरी पहुँचा पैदल, और टेहरी में अपना कोई एक मित्र पढ़ता था, हमारा रिश्तेदारों का लड़का था, उससे पैसे मांगे और उससे मैंने जब पैसे उसके पास नहीं थे तो उससे मैंने कहा कि एक रुपया तुम मुझे दे दो। तो उसने एक रुपये भी देने में असमर्थता जताई कि मेरे पास नहीं है। एक रुपये बहुत होता था
बहुत
उस समय पर।
उस समय, तो वो भी नहीं मिला।
बड़ी रकम रहती होगी।
तो फिर भी मैं चल पड़ा और मैं ये जो टीजीएमओ होता था पहले यहाँ, टिहरी गढ़वाल मोटर्स एसोसिएशन या जो उसको संचालित करते थे, उनके ड्राइवरों का मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ, क्योंकि उन्होंने मुझे फ्री बिठाया अपनी गाड़ी में और वो मुझे ऋषिकेश ले आए।
आपके कठिन समय पे जो आपका साथ देता है वो अक्सर हमारी ज़िंदगी में अहम भूमिका निभाता है कहीं ना कहीं।
हाँ, तो वो उन, उन लोगों की भी एक भूमिका रही है और उन्होंने उनसे उन्होंने सिर्फ इसलिए कि ये विद्यार्थी है और गरीब विद्यार्थी है और कहीं जा रहा है तो हम इसको बिठा लेते हैं, तो इस तरह मैं ऋषिकेश पहुंचा। ऋषिकेश भी बहुत दूसरी तरह की कहानी है। फिर मैं अंत में इसके आखिरी सिरे को सुनाना चाहता हूँ कि ऋषिकेश भी मुझे छोड़ना पड़ा।
बिल्कुल।
छोड़ना इसलिए पड़ा कि जिन गुरुजी के पास मैं पढ़ता था ऋषिकेश में एक स्कूल में भर्ती हुआ, ऋषिकेश का पता नहीं कितना भूगोल आप जानती हैं, मुझे नहीं मालूम, लेकिन ऋषिकेश में जहाँ मैं भर्ती हुआ वो पुराने बस अड्डे के पास एक स्कूल था, वेद वेदांग विद्यालय करके उसको बोलते थे। और चूँकि हम गांव में भी संस्कृत पढ़ते थे तो यहाँ भी हम संस्कृत ढूंढ रहे थे और संस्कृत स्कूल में भर्ती हो गए। जब संस्कृत स्कूल में भर्ती हुए तो गुरुजी ने इस शर्त पे मुझे रखा कि उनका एक खेत है देहरादून रोड पर, ऋषिकेश से देहरादून जो रोड आती है उस पर उनका एक बहुत बड़ा, करीब मैं समझता हूँ तीन चार बीघे का खेत था। उसमें नरेंद्र नगर के बंदर आके नुकसान करते थे और उन्होंने कहा कि तुम वहाँ जाके लघु सिद्धांत कौमुदी और संध्या पूजा पाठ वहीं अपना करो और वहीं रटो और बंदरों को भगा दिया करो। और एक उन्होंने मचान बना रखा था, उस पर एक ड्रम रखा हुआ था, उसको मैं बजाता था। वहाँ बहुत सारे पत्थर मैंने इकट्ठे करके रखे हुए थे ऊपर, ताकि फेंक यहीं से फेंक सकूँ, नीचे न
हाँ, अगर
बंदरों को भगाने के
हाँ
आए बंदर तो।
लिए।
नीचे न उतरना पड़े। तो इस तरीके से मैंने वहाँ बंदर भगाए। और एक दिन ऐसा हुआ कि स्कूल में किसी ने बहुत बड़ा भंडारा कर दिया। भंडारा क्या था, बड़ा अच्छा भोजन मिला विद्यार्थियों को, तो हमको भी मिला। और वो भोजन करके जब हम आए तो हमें वहाँ नींद आ गई, हम सो गए और बंदरों ने बहुत नुकसान कर दिया पूरे उस खेत
सारे बंदर।
जी।
का। अब जब खेत का नुकसान हो गया तो ऐसे में मैं कैसे वहाँ रह सकता था और कैसे मैं गुरुजी को मुंह दिखा सकता था। तो ये बात, मेरी नींद टूटी है लगभग चार साढ़े चार बजे, चार बजे के आसपास। और उस समय ऋषिकेश से एक गाड़ी चलती है, आज भी शायद चार बजे के आसपास चलती है शाम को गाड़ी। उसकी सीटी मुझे सुनाई दी और मैं स्टेशन आ गया और मैं उस गाड़ी में बैठ गया। मैंने सोचा अब मैं मैं मैं, मैं स्कूल नहीं जाऊंगा।
वहाँ से भी आप चले गए।
तो अब मैं हाँ ये कह सकते हैं आप, ये भी कह सकते हैं किस तरह जान बचाई कि पता नहीं आज गुरुजी क्या कहेंगे।
उस भय ने आपको शक्ति दी भागने की। हम्म।
और जब मैं हरिद्वार पहुंचा तो उसके बाद वो गाड़ी तो दिल्ली आ रही थी जिस पे वो डिब्बा जुड़ गया और मैं दिल्ली आ गया। मेरा सौभाग्य ये है कि मैं पकड़ा नहीं गया विदाउट टिकट। उस डिब्बे में उस दिन कोई गार्ड नहीं आया। मैं दिल्ली पहुंचा और दिल्ली में जब उतरा तो मैं स्टेशन से बाहर हो गया, वहाँ भी नहीं पकड़ा गया। अब छोटा बच्चा था मैं, ग्यारह वर्ष का बच्चा, तो ऐसे बहुत घूमते रहते हैं स्टेशन पे, तो शायद उन्होंने सोचा होगा ऐसे कोई बच्चा है कबाड़ियों का किसी का है, तो ये मैं अपना उससे निकल आया बाहर। जब मैं बाहर आया तो लाल किले तक पहुंचा मैं। लाल किले के सामने एक चिड़ियों का अस्पताल था और उस पर लिखा हुआ था यहाँ चिड़ियों का इलाज किया जाता है। तो मुझे बहुत क्यूरियोसिटी हुई क्योंकि हमारे गांव में इतनी चिड़ियाएँ थीं, तो मैंने सोचा कि चिड़ियों का इलाज कौन करवाता है, कौन लाता है उन चिड़ियों को यहाँ। तो मैं आज बैठ से मैं वहीं बैठ गया बाहर और मैंने देखा कि मैं देखूँगा कैसे चिड़िया आती है, अपना इलाज कराती है। मतलब जो एक बच्चे के मन में जो उत्सुकता होती है वो मैं पूरी तरह से उससे उमड़ भी पड़ी और ग्रस्त था।
उमड़ पड़ी।
मैं सोचा यार ऐसा कैसे हो सकता है। इतनी देर में एक लड़की आई कार से और वो कार से उसने पिंजरा उतारा और वो तब मैं समझ पाया कि अच्छा ये पाल
लाते हैं लोग जो
हम्म,
पालतू जो चिड़ियाएँ होती हैं उनका इलाज होता है।
चिड़िया हैं उनके। अच्छा जगूड़ी जी, ये तो बहुत ही आपने रोचक किस्से बताए अपने जीवन से जुड़े, पर जैसे कि आज की जो हमारी चर्चा है वो साहित्य पर है, तो आपके लिए साहित्य के क्या मायने हैं?
उनका इलाज होता है। हम्म हम्म।
अब मैं देखो अगर मैं उस चिड़िया के अस्पताल से होते हुए ना गुजरता तो मैं चिड़ियों पे कविता न लिखता आगे जा कर के, है ना।
हाँ,
तो मेरी कविताओं में अगर आप देखेंगे तो चिड़ियों पे मैंने बहुत कविताएं लिखी हैं। एक तो साहित्य से इस घटना का संबंध ये बैठता है, दूसरा ये बैठता है कि उसी रात मैं वापस स्टेशन आया, बीच के हिस्से में सब हटा रहा हूँ, इसमें एडिट, एडिट कर रहा हूँ मैं इसको, एडिटिंग,
क्योंकि आपका ये सफ़र बहुत लंबा रहा, रहा
बहुत लोग
हाँ एडि, एडि,
है और ये
रोचक भी है।
एडिटिंग चल रही है, एडिटिंग चल रही है और एडिटिंग के हिसाब से मैं पहुँच गया जयपुर। वो ट्रेन जा रही थी जय
दिल्ली से जयपुर।
हम्म।
जयपुर। और एक बात बात, बात बताऊं मैं आपको, आप भी दिल्ली गए होंगे या ना गए हों तो जाना पड़ेगा आपको।
जी,
जो पुराने दिल्ली स्टेशन है उसका पहला प्लेटफॉर्म जो है उसका नाम तेरह नंबर का प्लेटफॉर्म है। फर्स्ट जो ही आप एंटर करते हैं तो जो पहला प्लेटफॉर्म है वो आज भी थर्टीन नंबर है। जो उसका लास्ट प्लेटफॉर्म है उसका नाम वन है। ये मुझे उस दिन पहली बार ये पता लगा कि मैं तेरह नंबर पे उतरा हूँ तो एक नंबर कहाँ है, सीधे तेरह पे कैसे आ गया मैं। तो उस कुली ने मुझे बताया एक ने कि तेरह भैया यहाँ दूर है, पीछे है। तो ये पहले से बना हुआ है अंग्रेज़ों के टाइम से और आज भी वो बरकरार है,
उसमें कोई बदलाव नहीं किया है।
बदलाव नहीं आया है। ठीक है। तो मैं जयपुर पहुंचा। जयपुर में फिर राजस्थान के मैं राजस्थान में मैं ग्यारह वर्ष रहा और ग्यारह वर्ष में डिफरेंट सिटीज़ में रहा। पुष्कर, पिलानी, झुंझुनू, बगड़ और एक महेंद्रगढ़, लक्ष्मणगढ़, ऐसे कई शहरों में रहा जिसमें कोटपुतली कांसली भी है। तो इन सब शहरों में होते हुए फिर बनारस आया, बनारस में पढ़ाई हुई। फिर उसके बाद तो फिर वापस पहाड़ आए, फिर पहाड़ से आर्मी में गए, गढ़वाल राइफल में सिपाही बने। चालीस इकतालीस एक सौ मेरा नंबर था और जब मैंने मिलिट्री छोड़ी है तो डिफेंस मिनिस्टर थे B K Krishna Menon. B K Krishna Menon साहब को मैंने चिट्ठी लिखी। उन्होंने एक साल बाद उस चिट्ठी पर, मैंने थोड़े आश्चर्यजनक यह है और सुना भी इसलिए रहा हूँ इस बात को कि आज आप रजिस्टर्ड डाक से चिट्ठी भेज दें तो जवाब नहीं आता है। उस समय बैरंग भेजी हुई चिट्ठी पर जवाब आया, चाहे एक साल बाद आया,
इतने वक्त बाद ही सही पर जवाब आया।
इतने वक्त बाद आपको लगा मैं साहित्य में ज़्यादा सेवा कर सकता हूँ देश की, एक सिपाही होने के।
जवाब आया। हाँ, मैंने यही लिखा उसमें कि मैं एक सिपाही की अपेक्षा मैं साहित्य का सिपाही बन बनना जा चाहता हूँ।
जी।
और उस उन्होंने सोचा वो क्या साहित्य करेगा ये लड़का, क्या जानता है ये, तो जानते तो वास्तव में हम नहीं थे, पर उनकी बड़ी कृपा कि मुझे आर्मी से छुट्टी मिल गई। और ठीक है, आर्मी में भी रहना पड़ता तो हम तो गए ही थे आर्मी के लिए, तो रहते और करते। आर्मी में रहना भी कोई ख़राब नहीं है, वो भी बहुत अच्छा है। पर मैं फिर बनारस चला गया, फिर पढ़ाई की और इस तरह से मेरा मैं शिक्षक हुआ। और शिक्षक होने के बाद मैं पब्लिक सर्विस कमीशन के एग्जामिनेशन में बैठता रहता था। मेरा इंफॉर्मेशन सर्विसेज में सिलेक्शन हो गया तो मैं इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट में चला गया। मेरा नौकरी करना और मेरा लिखना दोनों समानांतर रूप से जारी रहा।
साथ साथ। सर, अधिकांश साहित्यकार कल्पना के बेहद नज़दीक होते हैं, यथार्थ से उनका रिश्ता थोड़ा दूरी का होता है, लेकिन मैंने पाया है कि आप यथार्थ के प्रति बहुत सक्रिय हैं। इसकी मूल चिंता कोई मूल कारण?
एक यथार्थ ऐसा होता है जो यथार्थ जो दिखाई दे रहा है उसके पीछे होता है और दिखता नहीं है। तो जो दिखता नहीं है उस यथार्थ की खोज तो रही मेरे साहित्य में।
हमेशा से ही।
जो दिखता है उसको तो मैंने ज़्यादा तरजीह नहीं दी, जो नहीं दिखता है या जो इस दिखने के पीछे जो मुझे दिखाई जो मुझे दिखाई देता है वो मेरा विषय है साहित्य में।
छिपा हुआ है। अच्छा, आपकी बहुत सी पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी है और लोगों से बहुत प्यार भी मिला है उन्हें। तो आपकी जो पहली पुस्तक प्रकाशित हुई उसके बारे में हमें बताइए, उसमें आपने क्या लिखा था?
हाँ, तब तब मैं विद्यार्थी था इंटरमीडिएट का।
एक विद्यार्थी
अच्छा, तभी आपकी प्रकाशित हो गई थी पुस्तक।
हाँ, मैं 1940 का मेरा जन्म है, 1 जुलाई उन्नीस सौ चालीस का मेरा जन्म है। धनगण गांव, जिसको आज धंगण गांव कहते हैं, हाँ, टिहरी गढ़वाल में धनगण गांव है वो, धनगण गांव।
टिहरी गढ़वाल में।
और धन जो है गढ़वाली में पशुओं को कहते हैं। धन धन चैन, मतलब तुम्हारा तुम्हारे धन ठीक हैं, पशु ठीक हैं और तुम्हारा चैन भी ठीक है, माने तुम शांतिपूर्वक हो, ऐसे लोग कुशलता पूछते हैं। और धन का मतलब होता है रुपए पैसा, तो रुपए पैसे के मामले में तो ज़ीरो था वो गांव, लेकिन धन माने वहाँ गौशालाएँ थीं, पशुशालाएँ थीं, वहाँ पशु रहते थे, उनकी छानें थी और उन उस छानों में ही लोगों ने अपना गांव बसा लिया बाद में। तो हम भी उन्हीं में से, ग्वालों में से एक हैं, उसी में अपना हो गए।
आपने ये जो साहित्य में लिखा है इसमें आपकी पहली पुस्तक कौन सी थी? और बिल्कुल
हाँ, पहली पहली किताब। तो पहली किताब
प्रकाशित करवाई।
प्रकाशित पुस्तक।
बनारस में प्रकाशित हुई और बनारस में मैं पहले सुमित्रानंद पंत जी के पास गए इलाहाबाद, उनसे मुलाकात नहीं हुई मेरी क्योंकि वो पहाड़ आए हुए थे और मैं पहाड़ से इलाहाबाद गया हुआ था उन दिनों, तो संयोग ही नहीं हुआ। मैं महादेवी वर्मा के पास गया। महादेवी वर्मा जी उस समय अपने कॉलेज में परेशान थी। वहाँ बहुत बड़ी आज़ादी के बाद की पहली स्ट्राइक हुई थी और कॉलेज बंद था और छात्राएँ और सब नारे लगा रहे थे। वहाँ उनसे मुलाकात नहीं। निराला जी थोड़ा बीमार थे, मैं उनके पास नहीं गया क्योंकि मुझे लोगों ने डरा रखा था कि उनके पास मत जाना, नहीं तो वो कुछ भी कर सकते हैं, तो इसलिए नहीं गया। ये मेरा दुर्भाग्य रहा। काश कि मैं मैंने उनको देखा होता, मेरे समय में वो जीवित थे, मुझे वहाँ तक जाना चाहिए था। लेकिन मैं गया आकाशवाणी इलाहाबाद, आकाशवाणी इलाहाबाद के केंद्र में गया और वहाँ रमानाथ अवस्थी एक हुआ करते थे उस ज़माने में, वो मुझे मिले। उन्होंने मुझे इलाचंद्र जोशी जी वहाँ प्रोग्राम एग्जीक्यूटिव थे या शायद उससे बड़े पद पर हो, मुझे नहीं मालूम अब इस समय, उनके पास ले गए और उनसे बातचीत करके मैंने अपनी किताब उनको दिखाई कि मैंने ये कविताएँ लिखी हैं। तो उन्होंने बड़ी लाचारी बताई कि मैं तो कवि नहीं हूँ और मैं तो नहीं लिख सकता इसके बारे में, हाँ पंत जी से लिखवा लीजिए। बताया उनको कि पंत जी यहाँ नहीं हैं। तो फिर उन्होंने कहा कि मेरे एक मित्र हैं बनारस में, डॉक्टर शंभुनाथ सिंह, और वो बहुत अच्छे कवि थे उस समय, कवि सम्मेलनों में जाते थे और बहुत अच्छे गीतकार थे, बहुत अच्छे क्रिटिक भी थे वो, और बहुत अच्छी किताबें उन्होंने नाटक भी लिखे हैं। उन्होंने मेरी उस किताब की भूमिका लिखी और वो किताब मैंने, एक प्रकाशक था, उसको उसकी कविताएँ मैंने कहीं सुनाई थी, शायद उसने सुनी और उसने कहा कि मैं छापूँगा इसे, मुझे मुझे आपसे पैसा नहीं चाहिए और मैं भी आपको पैसा नहीं दे पाऊँगा, मैं आपको सौ कॉपी दूँगा।
प्रसन्न होकर।
तो वो सौ कॉपी उसने मुझे बाद में पकड़ा दी थी। वो सौ दो रुपये की एक कॉपी थी और बहुत सारे मित्र मुझसे इसलिए नाता तोड़ चुके थे कि अब वो दो रुपये की किताब पकड़ा देगा, तो वो वो खरीदनी पड़ेगी।
खरीदनी पड़ेगी,
दो रुपये बहुत होते थे और वो दो वो
लेकिन ये आपको उस समय पर भी सपोर्ट मिला उनका, वरना आजकल तो पैसे देकर आपको
हाँ, वो
प्रकाशित
प्रकाशित करवानी
प्रकाशित करना।
करवानी पड़ती है।
पड़ती है।
मैं तो विद्यार्थी था, मेरे पास कहाँ पैसा था। मेरा भाई नेत्रहीन था, वो भी था मेरे साथ, वो भी बी एच यू में पढ़ा है, वो म्यूज़िक टीचर है, म्यूज़िक टीचर से रिटायर हुआ है और इस समय म्यूज़िक पढ़ाता है लड़के लड़कियों को, और उसकी पढ़ाई भी लड़कियाँ तो प्रोफेसर हो गई।
सर, आपने बताया कि जब आप एक विद्यार्थी थे तभी आपकी पहली पुस्तक प्रकाशित हो गई, तो उस युग की कविताओं में और आज के युग की कविताओं में आप क्या अंतर देखते हैं?
हाँ। नहीं, बहुत अंतर है और कुछ अंतर तो मेरी वजह से पैदा हुआ है और कुछ अंतर और लोगों की वजह से पैदा हुआ है। तो उस समय की परिस्थितियाँ दूसरी थी, आज की परिस्थिति दूसरी है। दूसरी है शब्दावली बदल गई है, एक पूरा डिक्शन बदल गया है, पूरा जो कंटेंट ही नहीं बदला है बल्कि भाषा भी बदल गई है।
शब्दावली,
तो बहुत सारे परिवर्तन आए हैं। भारत आज़ाद हुआ, भारत आज़ादी के बाद इतने चुनाव हुए, इतना सब एक राजनीतिक परिवर्तन हुआ देश में, प्रगति हुई या कहीं दुर्गति भी हुई तो फिर प्रगति हुई, फिर प्रगति
आशावादी
और आपने तो तब से
हुई, आशा
कविताओं का दौर,
आज तक का समय पूरा देखा है, बहुत लंबा आपका सफ़र रहा है।
तो वो तो ये चला है जीवन में, ये तो होता ही है, हर एक के जीवन में होता है। और साहित्य की जो यात्रा है वो मेरा उन्नीस सौ चौरासी में अखिल भारतीय आकाशवाणी की एक प्रतियोगिता होती है, अखिल भारतीय भाषाओं में नाटक की प्रतियोगिता। और मैं चूँकि कविताएँ लिखता था, पर मैंने वो विज्ञापन पढ़ा अखबार में कि आकाशवाणी एक भारतीय भाषाओं में से एक नाटक चुनेगी और उसको प्रथम पुरस्कार देगी, एक को द्वितीय देगी, एक को तृतीय देगी। तो मैंने कहा कि मैं भी लिख देता हूँ नाटक। तो मैंने एक नाटक लिखा, उसका नाम है पांच बेटे। पांच बेटे नाटक लिखा और भेजा, और आपको आश्चर्य हुआ कि मुझे प्रथम पुरस्कार मिला भारतीय भाषाओं में, और शायद एक उधर दक्षिण के किसी लेखक को मिला सेकंड, थर्ड भी किसी को मिला।
क्या बात है, बहुत खूब,
तो कहने का मतलब ये है कि वो पांच बेटे पर एक फिल्म भी बनी जो जनसंख्या दिवस के दिन दिखाई जाती है अक्सर।
क्या बात है, बहुत खूब।
आहा,
जनसंख्या दिवस जिस दिन मनाया जाता है उस दिन वो दिखाया जाता है।
बहुत प्यारा।
तो लिखना एक अलग तरह की नौकरी है। नौकरी का मतलब कि लगन या निष्ठा या आपका संकल्प या आपकी, आपका नशा या आपकी, आपकी, आपकी मंजिल, इसको आप क्या कह सकते हैं कि आ, कई नाम दे सकते
कई नाम दे सकते हैं।
सबके अपने मायने हो सकते हैं कि कैसे समझ रहा है वो साहित्य को।
हैं, हो, हो सकते हैं। तो इसलिए ये यात्रा चल ही रही है। पंद्रहवां संग्रह आया है कविताओं का,
अच्छा, अरे वाह।
जी।
और, और उसमें से एक कविता का टुकड़ा तो आपने सुना दिया। तो जो ठोकर खाते हैं प्रवाह पा जाते हैं।
जो ठोकर खाते हैं, प्रवाह पा जाते हैं, क्या बहुत खूब।
सच में आपकी जो
तो
हम्म,
कविताएं हैं ना, उसमें पता चलता है कि शब्दों की क्या ताकत होती है और एक कवि के लिए कलम की क्या अहमियत होती है।
देखिए, सबसे बड़ी चीज़ ये है कि आज शब्दों से शब्दों को ही बेकार किया जा रहा है।
बिल्कुल।
माने शब्दों से आप समस्याओं का मुकाबला भी करते हैं और शब्दों से शब्दों को ही निरर्थक भी करते हैं।
बिल्कुल।
तो ये निरर्थक, निरर्थकता का दौर ज़्यादा चल रहा है।
कुछ लोग उसमें से सार्थकता पैदा कर लेते हैं, तो शायद हमने भी थोड़ी बहुत की हो। और बहुत सारे लोग हैं, लिखने वालों की कमी नहीं है और अच्छा लिख रहे हैं लोग। इस समय जो जनरेशन आप जैसे लोगों के बीच में से आ रही है, उसके पास हमारी तरह का अकाल नहीं है। हमने तो अकाल से शुरू किया जीवन। आप लोगों के समय में तो अच्छा वातावरण है, किताबें पढ़ने को मिल जाती हैं, नहीं है तो लाइब्रेरियाँ हैं और अखबार बहुत से हैं और चैनल बहुत से हैं, तो आपकी जानकारियों के स्रोत बढ़े हैं। हमारी जानकारी का तो कोई स्रोत नहीं था। हम तो एक चीज़ जान लेते थे तो वही सोचते थे कि बहुत कुछ है, पर फिर भी एक तलाश रही हमेशा कि नहीं, ये इतना पर्याप्त नहीं है, कुछ और, कुछ और, कुछ और, कुछ और होना चाहिए। और अभी भी मुझे ये लगता है कि मैं एक अच्छी कविता लिख लेता तो कितना अच्छा होता। पंद्रह संग्रह के बाद भी मुझे बहुत अधूरापन महसूस होता है और ये महसूस होता है कि शायद अच्छी कविता लिखना अभी भी शेष है।
सर, आपने कविताएँ भी लिखी हैं, नाटक भी लिखा है, गद्य भी लिखा है।
हम्म। हम्म।
यदि व्यक्तिगत रूप से पूछा जाए तो आपका पसंदीदा क्या है?
देखिए, सबसे बड़ी चीज़ है कि भाषा का आप कितना इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ठीक वैसे ही है जैसे आपके पास नदी भी है, आपके पास नल में पानी भी है, आपके पास घर के बगल में कुआँ भी है, जब कुछ नहीं होगा तो आप कुएँ से ले आएंगे पानी। सवाल यह है कि आपको इन स्रोतों से लाई हुई चीज़ों का क्या इस्तेमाल करना है, ये तो आप तय करेंगे ना, ये पानी तय नहीं करेगा।
बहुत प्यारा।
भाषा है, भाषा क्या पहले नहीं थी और क्या आज नहीं है और क्या भविष्य में नहीं होगी? पर सवाल यह है कि वही भाषा आप दूसरे संदर्भ में ले जाके एक बिंब खड़ा करते हैं। तो भाषा नहीं वहाँ पर काम करती, वहाँ बिंब काम कर रहा है, परिस्थिति काम कर रही है। जब परिस्थिति को आप रचते हैं तो आप भाषा से बहुत बड़ा काम ले रहे होते हैं। उस परिस्थिति को कौन रच रहा है?
जी।
भाषा। इसलिए भाषा से तो इनकार नहीं किया जा सकता, क्योंकि चित्रकला को भी रंगों के अलावा भाषा की ज़रूरत पड़ती है।
बिल्कुल।
जब चित्रों का वर्णन करना हो, एक हमने चित्र देखा, हमने देखा कि क्या सुंदर चित्र है, जंगल है, मंदिर है या नदी है, ये सब देखा। लेकिन जब हमने जहाँ वो नहीं है वहाँ अगर हम किसी को नदी दिखाना चाहें तब तो हमें भाषा के पास जाना है।
भाषा का प्रयोग करना होगा।
तो हम भाषा, भाषा में हमें रंग भी लाने पड़ेंगे, भाषा में ही हमें रंगों की उपस्थिति लानी पड़ेगी, भाषा में ही हमें भूगोल लाना पड़ेगा, भाषा में ही हमको इतिहास लाना पड़ेगा और नाटक लाना पड़ेगा हमको भाषा में।
जी।
तो नाट्य और कथा और कविता, ये सारे एक दूसरे के पूरक हैं। ये केवल अलग-अलग विधाएँ नहीं हैं, ये एक दूसरे की मदद भी करती हैं और एक दूसरे के खिलाफ तो ये बिल्कुल भी नहीं है।
जुड़ी हुई है
जी।
जैसे कुछ लोग कहते हैं कि साहब कहानीकारों को कविता से क्या मतलब और कवियों को कहानी से क्या मतलब, ये मूर्खतापूर्ण बातें हैं।
कहीं ना कहीं।
मैं समझता हूँ, मैं ये समझता हूँ कि सभी विधाएँ एक दूसरे की पूरक हैं, एक दूसरे को ताकत देती हैं और एक दूसरे को रास्ता भी देती हैं। ये नाटक में भरत मुनि हुए हैं एक, उनका भरत मुनि का नाट्यशास्त्र बड़ा प्रसिद्ध है।
जी। जी।
उन्होंने एक वाक्य कहा है, उन्होंने कहा है शब्दश्छंदः, शब्द ही छंद है। अब लोग छंद वो सोचते हैं जो तुक से तुक मिले। उन्होंने कहा कि शब्द ही छंद है।
ही छंद है।
छंद है।
तो शब्द ही छंद है यानी जब एक एक्टर बोलता है तो आरोह अवरोह के साथ बोलता है ना, वो
भाव भंगिमा होती है।
भाव भंगिमा होती है और स्वर का आरोह अवरोह जो होता है उसके साथ बोलता है वो। तो वो कहते हैं कि शब्द ही छंद है। वो शब्द जो है वही एक लय पैदा करता है अपने लिए और सब विपरीत लय होती है। सारे स्वर सात स्वर हैं, सब अलग-अलग हैं और सब एक दूसरे के खिलाफ हैं, लेकिन जब खिलाफ सात तत्व एक मिलते हैं तब संगीत बनता है।
बिल्कुल।
जी।
तो इसी तरीके से साहित्य में भी शब्द आकर के उस पूरे अनुभव को फिर से रचते हैं। जैसे आपने कहा ना अनुभव के आकाश में चाँद, तो अनुभव के आकाश में चाँद, चाँद तो बहुत तरह से है हमारे जीवन में।
जी। जी।
अनुभव का चाँद वैसा नहीं होता जैसा आसमान का चाँद होता है। अनुभव के तारे भी वैसे नहीं होते जैसे आसमान के तारे होते
जैसे आसमान के तारे होते
तारे
हैं।
हैं।
होते हैं।
कभी-कभी वो लोहे के होते हैं, कभी-कभी वो साधारण होते हैं, कभी-कभी वो आपको मिलते ही नहीं हैं। और व्यक्ति को ये सारी चीज़ें अनुभव से प्राप्त होती हैं। तो अनुभव सबसे बड़ा गुरु है। ये हमारे यहाँ गुरु परंपरा नहीं है साहित्य में। उर्दू में है कि उस्ताद होता है,
उस्ताद होने चाहिए।
उस्ताद हैं।
उस्ताद होता है जो मीटर बताता है कि देखो यहाँ एक मात्रा कम पड़ रही है, एक मात्रा, वही जो हमारे यहाँ छंद में है।
जी।
तो कहने का मतलब यह है कि अपना गुरु स्वयं होना पड़ता है लिटरेचर में। लिटरेचर में अपना गुरु स्वयं होना पड़ता है। कला में भी गुरु जी से पूछना पड़ता है कि कौन से रंग के साथ क्या रंग मिलाएँ तो कौन सा शेड आएगा।
बिल्कुल।
तो वो अनुभवी गुरु बताएगा कि देखो अगर वो तीसरा रंग में मिला दो तो फलां शेड आ जाएगा। तो कहने का मतलब है साहित्य लिटरेचर में आपको खुद ही अपने को
खुद ही सीखते हैं हम ज़्यादा लिखकर।
अनुभवों से सीखना होगा।
अनुभव से सीखना पड़ता है, अनुभव में अपने को झोंकना पड़ता है, अनुभव का गुलाम होना पड़ता है और अनुभव का बादशाह भी होना पड़ता है।
जी।
अच्छा जगूड़ी जी, जैसे कि आपने बताया कि आपने चिड़िया पर भी लिखा है, ऐसे ही आपका जीवन जो पहले आपका जीवन बीता है वो गाँव में बीता है, पहाड़ आपने देखे हैं। तो हम ये जानने के लिए बहुत उत्सुक हैं कि आपकी जो कविताएं हैं उनमें आप कौन-कौन विषय पर लिखना, किन-किन विषय पर लिखना पसंद करते हैं? क्या उसमें पहाड़ का जो नारी का संघर्ष है या प्रकृति है उस पर आप लिखना पसंद करते हैं या फिर?
भाई हाँ नहीं, वो तरह तरह से है। और सबसे पहले तो मैं आपको अगर कविता सुनानी है
स्वागत है।
जी बिल्कुल, स्वागत है।
तो एक छोटी सी कविता यह है कि मेरा ईश्वर,
हाँ।
मेरा ईश्वर मुझसे नाराज़ है,
वाह,
मेरा ईश्वर मुझसे
मेरा ईश्वर
मुझसे
नाराज़ है।
मुझसे नाराज़ है क्योंकि मैंने दुखी न रहने की ठान ली है।
नाराज़ है। वाह, बेहतरीन।
क्या बात है, क्या बात है।
मेरा ईश्वर मुझसे नाराज़ है क्योंकि मैंने दुखी न रहने की ठान ली।
रहने की ठान ली है।
मेरा देवता नाराज़, मेरे देवता नाराज़ हैं मुझसे क्योंकि जो ज़रूरी नहीं है मैंने त्यागने की कसम खा ली है।
वाह,
मेरे देवता नाराज़ हैं,
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
प्यारा।
मेरे देवता नाराज़ हैं क्योंकि जो ज़रूरी नहीं है मैंने त्यागने की कसम खा ली है। न दुखी रहने का कारोबार करना है, न सुखी होने का व्यसन। न दुखी रहने का कारोबार करना है, न सुखी रहने का
कारोबार करना है,
सुखी रहने का
व्यसन। मेरी परेशानियां और मेरे दुख ही ईश्वर का आधार क्यों हो?
प्यारा।
मेरी परेशानियां और मेरे दुख ही ईश्वर का आधार क्यों हो?
और मेरे दुख ईश्वर का आधार।
पर सुख भी तो कुछ नहीं है मेरे पास, पर सुख भी तो कुछ
आहा, कुछ नहीं है मेरे
बहुत सुंदर।
नहीं है मेरे पास, सिवा इसके कि दुखी न रहने की ठान ली है मैंने।
पास। वाह, बहुत प्यारा।
सिवा इसके सुख मेरे पास एक ही है, पर सुख भी तो कोई नहीं है मेरे पास, सिवा इसके कि दुखी न रहने की ठान ली है।
ठान ली है।
मेरा ईश्वर मुझसे नाराज़ है
नाराज़ है।
क्योंकि मैंने दुखी न रहने
क्योंकि मैंने दुखी न रहने की
आहा,
की ठान ली।
ठान ली है।
बहुत
बहुत सुंदर, बहुत
तो
बहुत प्यारा, बहुत
सुंदर।
इस तरह से आप जो अनुभव की बात कर रही थी और चीज़ों को देखने की बात कर रही थी, थोड़ा मेरा नज़रिया दूसरों से भिन्न है और इसीलिए शायद मुझे जाना भी जाता है।
प्यारा।
नज़रिया साहित्य में नज़रिया ही, दृष्टिकोण ही एक चीज़ होती है। कोण हर चीज़ में होता है,
जी।
पर दृष्टि का भी एक कोण होता है।
बिल्कुल।
नज़रिया है पर कोण नहीं है। किसी चीज़ को अगर आपने एक कोण से देखा और उसी चीज़ को आप दूसरे कोण से, मैं अगर इन कैमरा को और कैमरे के साथ जो हमारे कैमरामैन साहब हैं, इनको यहाँ से देख रहा हूँ, जब मैं वहाँ से देखूँगा तो इनका मेरा कोण बदल जाएगा और इनकी इनकी हकीकत बदल जाएगी, इनकी छवि बदल जाएगी।
जी। जी।
तो यही साहित्य में भी होता है शायद। अब मैं आपको एक कविता और सुनाता हूँ।
स्वागत है।
स्वागत है।
हम लोग बहुत प्रार्थना करते हैं सरस्वती की, बहुत वंदना करते हैं। सरस्वती पर केवल निराला जी ने एक कविता लिखी है, एक एक दो कविताएं, और मैंने भी दो एक कविताएं लिखी हैं। तो उस उनमें से मैं एक कविता आपको सुनाता हूँ सरस्वती पर।
स्वागत है।
मेरी सरस्वती कैसी है, देखिए थोड़ी सी जगह बचाए रखिएगा, मैं इस
बिल्कुल स्वागत है।
अगर यह मान लिया जाए कि कवियों से सरस्वती रूठ गई है, तो कभी भी कम नहीं रूठे हैं सरस्वती से।
कभी भी कम नहीं रूठे हैं
रूठे हैं सरस्वती
कभी भी कम नहीं रूठे हैं सरस्वती से।
सरस्वती से।
देखिए, दक्षिण भारत की एक कवयित्री हुई हैं, उनका एक श्लोक है, बिज्जिका हैं वो, उनका नाम बिज्जिका, और उन्होंने दंडी एक कवि हुए हैं संस्कृत के, संस्कृत रही आपके सब्जेक्ट है, दंडी एक कवि हुए हैं, उन्होंने कहा कि सरस्वती सफ़ेद है, और उन्होंने कहा कि वो तो सफ़ेद ही नहीं है, सफ़ेद फूलों पर भी बैठती है, सफ़ेद कमल पर बैठती है, और वो सफ़ेद ही सफ़ेद है, मतलब उसमें सफ़ेद के अलावा कोई दूसरा रंग नहीं है।
नहीं सर। कमल पर बैठती है।
तो बिचिका ने कहा कि मुझे इसमें अविश्वास है, हाँ, क्योंकि मैं तो काली हूँ, वो दक्षिण भारत की है,
दक्षिण भारत, हाँ।
जी।
हाँ। और उसने कहा कि आ, मैं बिजिका, मुझ मुझ बिजिका को नहीं जानता है दंडी, वरना ऐसी का मैं, मैं हूँ सरस्वती, मानती हूँ और मैं हूँ और मैं कविता करती हूँ उसकी कृपा से, तो मेरी सरस्वती तो काली है,
हम्म। हम्म। मैं खुद को सरस्वती मानती हूँ। हम्म।
वाह।
हम्म।
उसको गोरी सरस्वती कैसे दिखाई देती है?
कैसे कह सकते हो?
तो उसी तरह से आप इस संदर्भ में मेरी इस कविता को लीजिए। अगर यह मान लिया जाए कि कवियों से सरस्वती रूठ गई है, तो कभी भी कम नहीं रूठे
उठ गई है
नहीं रूठे हैं सरस्वती से।
हैं सरस्वती से।
सरस्वती से,
दंद फंद में पड़े कभी टूटे हैं स्वच्छंद स्वर सरस्वती के ज़्यादा नज़दीक जाकर भी। दंद फंद में पड़े कभी टूटे हैं स्वच्छंद सरस्वती के ज़्यादा नज़दीक जाकर भी।
क्या बात है।
जाकर भी।
सुखांत तुकांत से परे कुछ भूतपूर्व कवियों जितनी थोड़ी अभूतपूर्व सरस्वती तो इनको भी चाहिए।
प्यारा।
क्या बात है।
सुखांत तुकांत से परे कुछ भूतपूर्व कवियों जितनी थोड़ी अभूतपूर्व सरस्वती तो इनको भी
इन्हें
इन्हें भी
चाहिए।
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 इन्होंने ढूंढ ली है अपने राशन पानी, ईंधन और बिजली वाली सरस्वती।
हाँ।
इन्होंने, आज के इन कवियों ने, इन्होंने ढूंढ ली है अपनी राशन पानी, ईंधन बिजली वाली सरस्वती।
ढूंढ ली है। राशन पानी।
सरस्वती।
बाकी ऊंचे ठौर ठिकाने वाली तो स्वयं सिद्ध करना चाहेंगे वे। बाकी तो ऊंचे ठौर ठिकाने वाली वे स्वयं सिद्ध करना चाहेंगे। माँ सरस्वती की स्थापित रूप को, माँ सरस्वती के स्थापित रूप को स्मरण करें, उन्हें बिठाने लायक घर बाहर भी एक कमल नहीं है।
क्या बात है।
उन्हें बिठाने लायक घर बाहर एक भी कमल नहीं, कमल तो दूर, कायदे का एक पीढ़ा भी नहीं।
कमल नहीं है।
वाह।
इसलिए वे अपनी सरस्वती को मंत्र सिद्ध करने से पहले यंत्र सिद्ध करना चाहते हैं।
क्या बात है।
इसलिए वे अपनी सरस्वती को मंत्र सिद्ध करने से पहले यंत्र सिद्ध करना चाहते हैं। आपकी तरह की इंजीनियरिंग में चले गए और दूसरा कोई काम कर लिया, वो भी सरस्वती है। केवल किताबों में ही सरस्वती नहीं होती, केवल शब्दों में ही सरस्वती नहीं होती, कर्म में सरस्वती होती है। इसलिए खोई हुई प्रतिभा की तरह सरस्वती अगर एक लुप्त नदी है, खोई हुई प्रतिभा की तरह सरस्वती अगर एक लुप्त नदी है, तो उसका आसन शायद सफ़ेद हिमालय रहा हो।
नदी है।
क्या बात है।
अगर अगर सरस्वती एक लुप्त नदी है तो उसका आसन शायद सफ़ेद हिमालय रहा हो।
क्या कल्पना है।
सैकड़ों पंखुड़ियों जैसी चोटियों वाला हिमालय, शांत श्वेत पद्मासन कागज का सफ़ेद पन्ना होकर रह गया है। लिखी हुई सरस्वती अखबार जैसी तुड़ी मुड़ी दिखती है। लिखी हुई सरस्वती अखबार जैसी तुड़ी मुड़ी दिखती है। मुझे अक्सर मिलती है लिफाफा बनी हुई सरस्वती।
क्या बात है।
बहुत
मुझे अक्सर मिलती है लिफाफा बनी हुई सरस्वती। हमारे समय की सरस्वती के हाथों में न पुस्तक है न वीणा है। हमारे समय की सरस्वती, ये स्त्रियों के बारे में भी लागू होता है
जी।
बिल्कुल।
हमारे समय की सरस्वती के हाथों में न पुस्तक है न वीणा है, रोज कोई नए नए हथियार रखकर चला जाता है। हमारी सरस्वती के हाथों में रोज कोई नए नए हथियार रखकर चला जाता है। वह ठीक ठीक एनसीसी कैडेट जैसी भी नहीं दिखती, वह ठीक ठीक एनसीसी कैडेट जैसी भी नहीं दिखती। सरस्वती के शुभ्र वस्त्र विज्ञापन वाली से कम सफ़ेद क्यों हैं?
क्या बात है।
सरस्वती के सरस्वती के शुभ्र वस्त्र विज्ञापन वाली से कम सफ़ेद कैसे?
कैसे?
स्थापित सरस्वती की तर्ज पर मेरी दादी का नाम भी सरस्वती था। स्थापित सरस्वती की तर्ज पर मेरी दादी का नाम भी सरस्वती था और वह अनपढ़ थी। ताकतवरों से डरे हुए समाज में उसने 45 वर्ष का वैधव्य, ताकतवरों से डरे हुए समाज में उसने 45 बरस का वैधव्य और पैंसठ बरस का जीवन जिया। पहले अपने नौ साल के लड़के और एक साल की लड़की को, बाद में हम पांच भाइयों को एक बहन सहित बड़ा किया। दादी सरस्वती के जीवन में दूसरी बार अंधेरा छा गया जिस दिन मेरी पीठ का भाई चेचक से अंधा हुआ।
अनपढ़ों की तादाद में सरस्वतियों की तादाद ज़्यादा क्यों है? अनपढ़ों की तादाद में सरस्वतियों की तादाद
सरस्वती की
ज़्यादा
ज़्यादा क्यों है?
ज़्यादा क्यों है?
क्यों है?
लक्ष्मी ही सबसे ज़्यादा गरीब क्यों, गरीबी क्यों भुगत रही है? सरस्वती तो खेती पाती राशन बासन में लुप्त पड़ी है।
बहुत प्यारा।
सरस्वती तो खेती पाती राशन बासन में लुप्त पड़ी है, वह किसान के घर भी ठीक से नहीं आ पा रही है, जैसे जिसे नए जिसे नया कवि निराला लाना चाहता था।
लुप्त पड़ी है।
अनपढ़ों की तादाद में सरस्वती की तादाद ज़्यादा क्यों? लक्ष्मी भी ही सबसे ज़्यादा गरीब, गरीबी क्यों भुगत रही है? सरस्वती तो खेती पाती राशन बासन में लुप्त पड़ी है, वह किसान के घर भी ठीक से नहीं आ पाई जिसे नया कवि निराला लाना चाहता था।
चाहता था।
फिर भी अंतिम पोर्शन है ये। फिर भी ध्वनि की सारभूत प्रेतात्मा, फिर भी ध्वनि की सारभूत प्रेतात्मा मेरा पीछा कर रही है। फिर भी ध्वनि की सारभूत प्रेतात्मा मेरा पीछा कर रही है।
पीछा कर रही है।
मैं चाहता हूँ मेरे समय की सरस्वती के शेर जैसे नाखून हो। मैं चाहता हूँ मेरे जैसे, मेरे समय की सरस्वती के शेर जैसे नाखून
शेर जैसे नाखून हो।
खून हो।
हो। शायद एक प्राचीन कवि की शैली मेरे काम आ जाए, शायद एक प्राचीन कवि की शैली मेरे काम आ जाए।
वाह।
उसने लिखा था कि आकाश में तीज का चांद शेर के नाखून जैसा पड़ा है।
हाँ।
एक श्लोक है संस्कृत में, उस उसका भाव ये है कि आकाश में तीज का चांद
जी। शेर के नाखून जैसे
शेर के नाखून
शेर के नाखून
जैसे पड़ा
जैसे
जैसा पड़ा है।
है।
पड़ा है।
तो फिर भी ध्वनि की सारभूत प्रेत आत्मा मेरा पीछा कर रही है। मैं चाहता हूँ मेरे समय की सरस्वती के शेर जैसे नाखून हो। शायद एक प्राचीन कवि की शैली मेरे काम आ जाए। आकाश में तीज का चांद शेर के नाखून जैसा पड़ा है। तीज के चांद जैसी मेरी सरस्वती, तीज के चांद,
चांद जैसी।
के चांद जैसी तीज के।
दूज का चांद नहीं, तीज के चांद जैसी मेरी सरस्वती के मजबूत और टेढ़े नाखून कमज़ोर और निहत्थे लोगों की रक्षा करें, कमज़ोर और
सरस्वती।
बहुत प्यारा, बेहद सुंदर।
निहत्थे लोगों की रक्षा करें।
बहुत सुंदर कल्पना,
बेहद सुंदर जगूड़ी जी।
तो ये मेरी सरस्वती आपने सुनी।
बहुत सुंदर। सर आपके एक रचना है कि हर किसी के भीतर कुछ ना कुछ छुपा है और भीतर के अंदर भी बाहर है।
हाँ।
उसके बारे में हमें कुछ बताएं, आप किस भीतर की बात कर रहे हैं, किस बाहर की बात कर रहे हैं?
भाई ऐसा है कि मैंने भी सुना है कि मनुष्य के भीतर ज्ञान रहता है, लेकिन मेरा भाई तो नेत्रहीन है।
बिल्कुल।
मैं उसके लिए जब कमीज़ लाता था, अब तो वो खुद कमाता है, खुद लाता है, उसके बच्चे लाते हैं, पर जब मैं लाता था तो हम लोग बचपन से सफ़ेद कपड़ा बहुत पहनते थे।
सफ़ेद धोती, सफ़ेद कुर्ता, सफ़ेद पजामा, यही सब हमारी पोशाक थी। तो एक बार मैं उसके लिए नीला कपड़ा लाया, तो मैंने उसको कहा कि नीली कमीज़ तुम पे अच्छी लगेगी। तो उसने मुझसे पूछा कि भाई साहब, तब हम बीए कर चुके थे, एमए में थे। तो उसने पूछा कि भाई साहब आप कैसे जानते हैं कि ये नीला है, ये पीला है? तो फिर उसने खुद ही जवाब दिया कि अच्छा, शायद उसके वजन से आप जानते हैं, उसको तोलते, उसको देखते होंगे, अच्छा नीला है भारी है, काला है शायद और भारी होता होगा, पीला है
जी।
हल्का है तो सफ़ेद है, कुछ भी
या कुछ क्या होता
कुछ भी
मतलब।
है, क्या क्या कि कितने वजन को आप सफ़ेद कहते हैं, कितने वजन को आप, वो वजन से रंगों को नाप रहा था।
अनुमान लगा रहा है।
तो ये जो कहना कि आपके अंदर ही पूरा ज्ञान है, ये मिथ्या भ्रम है। ज्ञान बाहर से अंदर जाता है।
बिल्कुल।
अगर आपने बाहर की दुनिया नहीं देखी है और बाहर का अनुभव नहीं लिया है तो भीतर भी सूना है, अंधेरा है भीतर। आंख बंद करके देख लो कभी, वही दिखेगा जो तुमने देख रखा है।
बिल्कुल सही।
जो तुमने देखा है वही दिखेगा, उसी की झलक दिखेगी।
जी।
अंदर कोई नया चेहरा नहीं आने वाला है, वही नए रूप में आएगा जो आपने देखा है। अगर आप गाड़ी देख रहे हैं तो गाड़ी आपने देखी हुई है।
बिल्कुल। गाड़ी की इमेज आ जाएगी।
आप देख रहे हैं कि नदी बह रही तो नदी आपने देखी है। पहाड़ देख रहे हैं आप अंदर, आप आग देख रहे हैं अंदर, तो अब वो अग्नि आपने देखी है, अग्नि की फ्लेम्स आप देख रहे, उठती हुई देख रहे हैं। अगर आपने जो चीज़ न देखी हो वो चीज़ कभी देखी हो तो मुझे बताना कि क्या चीज़। तो ये जो भीतर का संसार है, ये अधूरा संसार है, ये बाहर के संसार से पूरा होता है। बाहर से चीज़ें जाती हैं, छवियां जाती हैं, यादें जाती हैं, व्यवहार जाता है, रंग जाते हैं। बाहर से रंग ना जाएं तो भीतर रंग नहीं खिलते, बेरंग हो जाएगा।
बेरंग हो जाए।
और अंधेरे का एक ही रंग है, वो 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 मौजूद है हमारे अंदर, वो मौजूद है।
जी, बिल्कुल।
वो तो सिर्फ इसलिए कि दरवाजे की फांक से भी आपने देखा होगा कि सूरज की किरण अंदर आती है तो पूरे घर में रौनक छा जाती है,
जी।
रोशन कर देती है।
रोशन कर देती है घर को।
अच्छा जगूड़ी जी, आपने इतना कुछ आप बता रहे हैं, तो जैसे रोशनी की ही बात हो रही है, तो आपके जीवन में जब आपने लिखना शुरू किया होगा तो साहित्य में आपने पढ़ना शुरू किया होगा। अक्सर लोग पढ़ते हैं दूसरे साहित्यकारों की रचनाएं, पुस्तकें।
जी, अक्सर ही नहीं, अगर आप पढ़ते नहीं हैं तो आप नया नहीं सोच सकते।
हमेशा। जी।
और जो आप नया सोचते हैं, आप सोचते हैं कि मैंने सोचा पहली बार, आपसे पहले लोग सोच चुके हैं।
सोच चुके।
जी।
उसके लिए पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है।
हाँ जी।
जब आप पढ़ते हैं तब आप ये मालूम करते हैं कि ये तो कहा जा चुका है। और मैं सबसे पहले प्रभावित हुआ जयशंकर प्रसाद, आपने पढ़ा भी नहीं होगा शायद, नाम सुना हो तो सुना हो
प्रभावित हुए।
जी, 11th-12th में चैप्टर्स थे उनके।
शायद। हाँ, तो उनकी सारी किताबें मैंने पढ़ी और रामचरितमानस को मैंने कई बार पढ़ा और उसको अब भी पढ़ता रहता हूँ। और अब खुलते हैं उसके अर्थ, बहुत सारे अर्थ जो पहले नहीं खुलते थे अब खुलते हैं। और इसी तरीके से आप शंकराचार्य के आपने गंगा की लहरी वगैरह एक प्रार्थनाएं पढ़ी, अद्भुत कवि था वो आदमी। वो ऐसा कवि होना तो बड़ा मुश्किल है भाई, पर संत था। लेकिन कविता का मर्म अगर जानना हो तो ज़रूरी नहीं है कि वो संतों के पास ही आए, ज़रूरी नहीं है कि वो प्रोफेसरों के पास ही आए। वो हो सकता है आ, किसी सिपाही के मन में भी आ जाए मेरे जैसे,
बिल्कुल।
बिल्कुल।
हो सकता है किसी चौकीदार के मन में आ जाए, हो सकता है कि मैं जब वाल्मीकि रामायण पढ़ता हूँ तो मुझे बड़ा आश्चर्य होता है कि वाल्मीकि कवि था या कैमरामैन था, क्योंकि हर दृश्य के पीछे वो कैमरा लेके चलता है।
जी।
और जब लंका में हनुमान जी गए हैं उसका जो वर्णन वाल्मीकि ने किया है वैसा तो काल तुलसीदास ने भी नहीं किया है। उन्होंने तो ऐसा दिखाया उसको कि हर रोशनदान से वो देख रहा है, और रोशनदान से वहाँ लेटी हुई स्त्रियाँ, बच्चे, पुरुष, उन
जी।
साफ तस्वीर रख दी हो जैसे।
साफ सोए हुए में, और उनके गहने, उनके सारा वो रोशनदान से दिख रहा है।
चित्रण बहुत सुंदर है उसका।
वो वो सारा कुछ ऐसा मालूम पड़ता है कि तो कैमरामैन है, कवि नहीं है। तो कहने का मतलब यह है कि कैमरामैन होने के बाद भी, आपके पास कैमरा होने के बाद भी अगर आँख नहीं है
जी, वाह!
हाँ।
तो कैमरा बेकार है।
बेकार है।
बहुत प्यारा, बिल्कुल सही बात कही आपने।
जो आँख जो आँखों ने कैद कर लिया वो कैमरा नहीं कर सकता।
आँख बड़ा कैमरा है। तो जो आँखों का अनुभव है वो आपको लेखक बनाता है, कवि बनाता है। तो अगर ये पत्थर की उड़ान तो आपने सुनी ली है और
अच्छा जगूड़ी जी, अ, वैसे तो बहुत कुछ हमने आपके जीवन से जुड़ी बातें और साहित्य से जुड़ी बातों पर चर्चा की, पर अगर एक, एक पंक्ति में आपसे जानना चाहूँ कि जो युवा लिखने की कोशिश कर रहे हैं अभी, साहित्य के क्षेत्र में नए हैं या कुछ भी लिखने की कोशिश कर रहे हैं, उनके लिए एक सुझाव क्या होगा आपकी तरफ से?
जी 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 जी। उनके लिए सुझाव मेरा ये होगा कि सबसे पहले तो पुराने कवियों के, पुराने कवि, किसी ऐसे पुराने लेखक और कवि को तलाशिए। वो वो तलाशना ही आपको उनके यात्रा में शामिल करेगा कि आप उनको रिजेक्ट कर सकें, सेलेक्ट कर सकें, क्योंकि बिना उनको पढ़े हुए आप ना उनको रिजेक्ट कर सकते हैं ना सेलेक्ट कर सकते हैं। तो रिजेक्ट और सिलेक्शन की दोनों प्रक्रियाएँ आप उनको पढ़ने से शुरू करिए। पुराने कवि फंसाते हैं लेखकों को, जिसको लेखक होना होता है, ठीक उसी तरह जैसे जोगी फंसाते हैं बच्चों को कि इसको जोगी बनाना है, और मठ में ले जाते हैं, उसको जोगी बना देते हैं, वो वहाँ का दिया जलाता है, वो वो वहाँ आश्रम का काम करेगा।
जी। दिया जलाएगा वहाँ का।
तो इसी तरह से सरस्वती के मठ में कवि लोग नए कवियों को, नए लेखकों को, नए गद्यकार को, नए चित्रकार को, चित्र चित्र बनाना भी सरस्वती है। सरस्वती का एक रूप नहीं है कि वो साड़ी पहनी हुई स्त्री, सरस्वती अधूरी है।
सरस्वती विजडम है, वो आपके अंतर प्रज्ञा है, भीतर का जो आपका आलोक जो संसार है वो है आपकी सरस्वती।
बिल्कुल सही।
अब आप पैंट पहनते हैं तो आपकी सरस्वती भी पैंट पहने हुए है, अगर आप साड़ी पहने हुए हैं तो आपकी सरस्वती भी साड़ी पहने हुए है।
बहुत प्यारी चीज़ कही है आपने।
सरस्वती की एक पोशाक नहीं है, कई रूप है, कई पोशाक हैं और कई कर्म हैं।
कई रूप हैं, अनेकों रूप हैं।
अगर आप किसान हैं तो सरस्वती किसान है, हल लगा रहे, हल लगा रही है सरस्वती।
वही आपका नज़रिया आप जो देख रहे हैं, आपको जो महसूस हो रहा है, बहुत बहुत ही आपने प्यारी बातें और सीखने वाली बातें जो हमें हम हमें तो हम दोनों को तो बहुत अच्छा
हाँ, तो कहने का मतलब ये है कि बड़ा।
हम सौभाग्यशाली हैं जो चर्चा का मौका मिला।
लगा ही कि आपका आज आपसे साहित्य पर चर्चा का हमें मौका मिला। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारे आज का कार्यक्रम, हमारी आज की साहित्य चर्चा बेहद अच्छी लगी होगी और बहुत कुछ सीखने को भी मिला होगा। और यदि आप भी रखते हैं रुचि साहित्य के क्षेत्र में अपनी एक पहचान रखने की आपकी एक मनोकामना है, तो याद रखिएगा जो हमारे आज के अतिथि का सुझाव था कि तलाशिए एक ऐसे साहित्यकार को, पढ़िए किताबें साहित्यकारों की जिनसे आप प्रेरणा ले सके और सीख सके। लिखने के लिए पढ़ना बहुत आवश्यक है। फिर मुलाकात होगी एक और कड़ी के साथ, तब तक रखिए ख्याल। नमस्कार।